हेलो फ्रेंड्स, होपफुली आप सभी लोग अच्छे होंगे। सो, आ, इस वीडियो में हम बेसिकली एक मेथड है ना, कंस्ट्रक्शन ऑफ एनालिटिक फंक्शंस में एक मेथड है जिसको बोलते हैं Milne-Thomson method या Milne-Thomson method, जो भी प्रोनाउंसिएशन हो, ठीक है ना, मैं यही बोलता हूं तो यही बोलूंगा, Milne-Thomson method, ठीक है, थॉमसन, थॉमसन मेथड। ये है क्या, पहले चीज समझते हैं। ये कंस्ट्रक्शन की बात बोलते हैं, उसका मेथड है। मतलब यहाँ पे क्या है ना, एक एनालिटिक फंक्शन मान लीजिए ये है f z is equal to u, ठीक है, plus I v x y. Question में ये दिया रहेगा कि आपको वो एनालिटिक फंक्शन निकालना है जिसका एक कोई पार्ट, चाहे रियल पार्ट या इमेजिनरी पार्ट, कोई एक पार्ट दिया हो। मान लीजिए रियल पार्ट u दिया हुआ है, फॉर एग्जांपल u दिया हुआ है, आपको v नहीं दिया है, लेकिन डायरेक्टली आपको क्या करना है, ये एफ जेड निकालना है एनालिटिक फंक्शन। तो ऑब्वियस ही बात है, अगर फंक्शन एनालिटिक है, u दिया है, v इसका क्या होगा, हार्मोनिक कॉन्जुगेट होगा, और इसके रियल और इमेजिनरी पार्ट्स क्या करते हैं, सी आर इक्वेशन सेटिस्फाई करेंगे। तो ये जो मैथमेटिशियंस थे इन्होंने डायरेक्ट मेथड दिया, मतलब कोई एक पार्ट इस एनालिटिक फंक्शन का कोई एक पार्ट, या तो u दिया हो रियल पार्ट या तो इमेजिनरी पार्ट दिया हो, तो डायरेक्टली जो है आप ये एनालिटिक फंक्शन को कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं बिना दूसरा पार्ट को निकाले। मतलब अगर u दिया है तो बिना v को निकाले आप डायरेक्टली एफ जेड को निकाल सकते हैं। तो इसीलिए ये बहुत फेमस है, आपका NEP के सिलेबस में साफ-साफ लिखा हुआ है। अगर आप सिलेबस देखें तो साफ-साफ लिखा हुआ है, जहां एनालिटिक फंक्शन जो यूनिट में है वहां पे आप साफ-साफ जाके देखिएगा, लास्ट टॉपिक जो है वहां पे सीधे-सीधे लिखा हुआ है Milne-Thomson method ना, सीधे-सीधे, मतलब यहां से क्वेश्चंस बनेंगे, NEP का सिलेबस है तो बनेंगे। अब चलिए मैं अब इसका जो मेथड है पहले उसको समझा दूं, फिर एक न्यूमेरिकल लेके आपको बताऊंगा, ठीक है ना। तो यहां पे अगर ये दिमाग में रखिए कि एफ जेड इस टाइप का होगा, इसमें या तो यू दिया रहेगा या तो वी दिया होगा। मैं मान के चल रहा हूं कि यू मेरा दिया हुआ है, ठीक है ना, यू मेरा दिया हुआ है। सो, आ, यहां पे मैं अज्यूम करके चलता हूं, लेट ये मान के चलता हूं कि इसका रियल पार्ट दिया हुआ है ना, ये दिया हुआ है इस गिवन, ये मैं मान के चलता हूं दिया हुआ है, और इस केवल इतना ही दिया हुआ है, बिना v को निकाले हम डायरेक्ट जो है इस एनालिटिक फंक्शन को कंस्ट्रक्ट करेंगे, मतलब निकालेंगे। तो कैसे निकालेंगे, इस मेथड पे मैं आता हूं। मैं लैंग्वेज नहीं लिखूंगा, बस समझाते हुए चलूंगा। Z को हम लेते हैं ना x plus आई वाई, ठीक है ना। तो यहां से इसका जो कॉन्जुगेट होगा z बार, वो क्या हो जाएगा, x minus I y conjugate, ठीक है। अब यहां से हम देखें कि z और z बार दिया है तो x और y निकाल सकते हैं। तो इन दोनों के हेल्प से हम x मेरा क्या हो जाएगा, तो देखिए x निकालना है तो z और z बार को ऐड कर दीजिए और डिवाइडेड बाई टू कर दीजिए, ठीक है ना। उसी तरीके से y क्या हो जाएगा, z में से z बार को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, ठीक है ना, और टू आई से डिवाइड कर दीजिए, ठीक है ना। तो ये x जो होता है z plus z bar by two और y होता है z minus z bar by two, ठीक है ना। अब मैं आता हूं जो w है मेरा जिसको निकालना है, मतलब एफ जेड, ठीक, दिस, और ये क्या होगा, यहां पे, यहां से देखिए अगर u दिया है मैं मान के चलता हूं और मैं मान लेता हूं कि चलो इसका इमेजिनरी पार्ट जो है वो वी एक्स वाई है, तो इस केस में एफ जेड को मैं क्या लिख सकता हूं, u, और ध्यान दीजिएगा x की प्लेस पे आप क्या रखेंगे, देखिए x की प्लेस पे z plus z bar by two, ठीक है, और y के प्लेस पे आप क्या रखेंगे, देखिए यहां से z, ये देखिए minus z bar upon two i, ये लिख सकते हैं, ठीक है ना। ये मेरा हो गया u plus i, v मेरा क्या हो जाएगा, सेम x की प्लेस पे यही रख दीजिए, z plus z bar by two, ठीक है, comma z minus z bar by two i, please check करिएगा, ठीक है। तो यहां पे ये एक आइडेंटिटी की तरह काम करता है z और z बार में। यहाँ पे as a independent variable z और z बार में ये एक आइडेंटिटी की तरह काम करता है। अब उस पर मैं नहीं जाता हूं, मैं मेथड सीखना है हमें तो मैं मेथड पे आ रहा हूं, ठीक है ना। सो यहां पे क्या करते हैं, यहां पे सेट करते हैं आप x को अगर मैं z ले लूं और y को अगर मैं जीरो ले लूं, फिर से x को अगर मैं z ले लूं, ठीक है ना, और y को मैं जीरो ले लूं, ठीक, तो यहां पे y को जीरो ले लीजिए, देखिए यहीं पे यहां पे सेट करिए ना, तो x को जीरो, x सॉरी x को z और y को जीरो, तो ये आइडेंटिटी की तरह सेट होता है कि नहीं। और यहां पे देखिए तो इस केस में क्या होगा, सीधी सी बात है कि जब ऐसा आप लेंगे ना, so this will imply z is equal to z bar होगा, बिल्कुल होगा friends, z is equal to z bar हो जाएगा। अरे यहाँ पे इमेजिनरी पार्ट को जीरो रख दीजिए, सीधी सीधी बात है ना, यहाँ पे जीरो करिए, इमेजिनरी पार्ट y को जीरो करिए, तो z is equal to x और z bar is equal to x, और चूंकि x को z आप ले रहे हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, z bar is equal to z, तो यहां से ये रिलेशन आ गया, ठीक है ना। और जैसे ही आया we have.
we have, ठीक है ना। ये देखिए अगर मैं x को z लूं y को जीरो लूं तो उस केस में इसी यहां से आप देखिएगा z is equal to z bar हो जाएगा, और z is equal to z bar हो गया तो यहाँ पे जो मेरा एफ जेड होगा उसको ध्यान दीजिएगा, ये क्या हो जाएगा u। Z और z बार दोनों सेम है तो z बार को z रखेंगे तो ये क्या होगा z plus z, two z by two, तो ये हो जाएगा z, और यहाँ पे z is equal to z bar तो ये जीरो हो जाएगा, तो दिस, ठीक है ना, प्लस आई वी सेम यहाँ से z कॉमा जीरो, ये हो गया मेरा इक्वेशन नंबर वन। अब जरा आइए, मुझे इसी को निकालना है, एक्चुअली इनफैक्ट मुझे एफ जेड को निकालना है, बट मैं ये जम्पशन करूंगा तो ये कंडीशन आता है। अब जरा आइए यहाँ पे, we have, we have, we have f dash z, इसको क्या लिखते थे, D W by D Z, यही लिखते थे ना। अब z is equal to x हो गया तो अब ये सी बात है, इसको मैं लिख सकता हूं del W by del x, और w मेरा जो है अगर ये है, इसी को तो w लिख रहे हैं ना, तो ये हो जाएगा del u by del x plus I del v by del x, ये होगा। और यहां से देखिए सी आर इक्वेशन से इसको मैं लिख सकता हूं del u by del x, ठीक है ना, और याद रखिए C R equation U Y equal to minus v x, तो ये we x है, इसको मैं क्या लिख दूंगा माइनस you आई, मतलब minus I times del u by del y. Please check करिएगा सी आर इक्वेशन से, ठीक है ना। अब मैं यहां पे अब आता हूं, क्या ध्यान दीजिए, अब टेकिंग न्यूमेरिकल्स में डायरेक्ट यही से स्टार्ट करेंगे, taking del u by del x ना, इसको मैं बोलता हूं, ऑब्वियस ही बात है अगर u function of x y तो ये भी फंक्शन ऑफ एक्स वाई होगा, लेकिन जो हमने यहाँ पे ये आइडेंटिटी फिक्स किया है इसको यूज करेंगे तो फाई वन मेरा क्या हो जाएगा, एक्स की जगह एक्स की प्लेस पे जेड, वाई के प्लेस पे zero, and del u by del y क्या हो जाएगा, सेम उसी तरीके से इसको मैं लिख देता हूँ phi two function of x y और फाई टू एक्स की जगह जेड और वाई के प्लेस पे जीरो। मैं समझा पाया कि नहीं फ्रेंड्स? तो जैसे ये आपने निकाला ये एजम्पशन, ये मतलब जो मैंने टेक किया या यहाँ पे जो ये लिया, इसको वन में यूज करेंगे, वन में नहीं, यहां से इसको अगर मैं बोलूं two, so from two, from two f dash z मेरा क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, del u by del x को आपने लिया है phi one, phi one z zero का function minus I del u by del y को आपने लिया है फाई टू जेड जीरो, ठीक है ना। अब मैं देखिए ये ओवरऑल पूरा फंक्शन जेड का हो गया, डायरेक्ट इंटीग्रेट करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू जेड, तो यहां से मेरा क्या मिल जाएगा, f z this is equal to integration phi one z zero minus I phi two z zero ये पूरा डी जेड प्लस सी, जहां पे सी जो है कोई भी आर्बिट्ररी कांस्टेंट है। तो यहाँ पे ये मेथड क्या है, ध्यान दीजिएगा, हमने एफ जेड को निकालने का ये मेथड है Milne-Thomson method. डायरेक्टली अगर मुझे यू केवल पता हो, वी के बारे में हम जानना भी नहीं चाहते, बट हमने कॉन्सेप्ट यूज किया कि चलो भाई इसका हार्मोनिक कॉन्जुगेट v है, तो इसको सेट करते हुए यहाँ पे हमने कुछ आइडेंटिटी यहाँ पे फिक्स किया ये लेके, और वहां से कंस्ट्रक्शन। तो आपको न्यूमेरिकल्स में कैसे अप्लाई करना है ये ध्यान दीजिएगा। न्यूमेरिकल में डायरेक्ट आप जाएंगे, यू दिया रहेगा, ठीक है ना, ये डायरेक्ट फाइव वन आप निकालेंगे, ध्यान दीजिएगा फाइव वन, फाइव वन है क्या, ये देखिए फाइव वन जेड जीरो ये है क्या, तो इसको निकालने के लिए आप सीधे पहले यहां पे जाएंगे, फाइव वन एक्स वाई को मैं ये ले रहा हूं, तो यू देगा, न्यूमेरिकल में कैसे अप्लाई करेंगे, ऊपर का पोर्शन भूल जाइए, वो इंटरनल प्रोसेस था, आपको जो याद करना है मैं यहाँ पे बता रहा हूं, इस स्टेप को याद करिए, ये वाला del u by del x निकालिएगा, उसको आप फाइव वन एक्स वाई और जो आ जाएगा पार्शियली डिफ्रेंशिएट करने के बाद यू को एक्स के रिस्पेक्ट में, वहां पे एक्स के प्लेस पे जेड रखिएगा, वाई के प्लेस पे जीरो, वो हो गया मेरा फाइव वन क्या जेड जीरो, और फिर उसी यू को वाई के रिस्पेक्ट में पार्शियली डिफ्रेंशिएट करिएगा, वो हो जाएगा फाइव टू एक्स वाई, और यहाँ पे फाइनली एक्स के प्लेस पे जेड और वाई के प्लेस पे जीरो रखिएगा, ये हो जाएगा फाइव टू। ये रिलेशन याद करिए, मतलब आपका पूरा जो प्रोसेस है ना बस इतने में होगा न्यूमेरिकल्स में, बस इतने में। ऊपर मैंने आपको बस ये मेथड बताया था कि कैसे इन्होंने Milne-Thomson ने कंस्ट्रक्ट किया था, न्यूमेरिकल्स के लिए बस इतना ही, ठीक है ना, इतने स्टेप आपको फॉलो करना है बस। यू देगा उसका पार्शियल डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में phi one x y, u देगा वाई के रिस्पेक्ट में partial derivative phi two x y, फिर यहाँ पे जो आएगा पार्शियल डेरिवेटिव एक्स की जगह जेड वाई की जगह जीरो, तो फाइव वन जेड जीरो और ये, और फिर ये रख के सीधे इंटीग्रेट करिएगा, जेड के टर्म में मेरा एफ जेड आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक नोट करके मैं लिख देता हूं, नोट क्या है, अगर मान लीजिए यहाँ पे मैं लेके चल रहा था ना कि यू पता है, केवल you given है, अगर वी दिया होगा तब, so if v x y is given, तो भी तो हम निकालेंगे ना, एक पार्ट कोई देता है, Milne-Thomson method यही है, कोई एक पार्ट देगा तो कुछ नहीं करना है, आप सीधे क्या करेंगे, सीधे सेम रूल लगाएंगे, सेम रूल लगाइएगा, जैसे मैं वहां पे लिखा था ना f dash z this is equal to d w by d z, तो यहां पे मैंने बोला था del W by del Z, ठीक है ना। अब यहां पे चूंकि वी दिया रहेगा मुझे वी भी पता है तो एफ जेड मेरा जो आएगा, अच्छा एक मिनट पहले यहाँ से आ जाता हूँ। एफ जेड जो लिखेंगे आप, ये एफ जेड is equal to क्या हो जाएगा, आ, ध्यान दीजिएगा, यू जो निकालते z zero plus I v z zero, ठीक है ना। तो ये पार्स, ये जो पार्शियल डेरिवेटिव निकालते तो यहाँ से मेरा आ जाता del u by del x, ठीक है ना, इसको छोड़िए, यहाँ पे यही से मैं आ जाता हूँ ना, del u by del x plus I del v by del x. Del u by del x को आप क्या लिख सकते हैं, del v by del y लिख सकते हैं, plus I del v by del x, ये होगा, प्लीज चेक करिएगा और डायरेक्टली फिर यहाँ से आप कर ले जाएँगे, कोई दिक्कत नहीं, उसी तरीके से आप कंस्ट्रक्ट कर लेंगे, तो इसमें कहीं से कोई टेंशन नहीं होना चाहिए। वी भी आएगा, यही मेथड, बस एक यू के लिए याद रखिए, वी अपने आप जो है वी के लिए भी आप उसी तरीके से कंस्ट्रक्ट कर पाएँगे, मुझे इसमें कोई डाउट नहीं है कि आप नहीं कर पाएँगे, बिल्कुल आराम से कर पाएँगे। तो मैं सीधे आउटलाइन दे देता हूँ। सो if ये गिवन है तो उस केस में सीधे मैं एक लाइन में लिखूँगा f z this is equal to integration, वहाँ फाई ले रहा था, यहाँ पे साई में लिखूँगा, तो psi one z zero plus I times psi two z zero, ठीक है। पूरा प्रोसेस वही होगा जो यहाँ पे बता रहा था, फाइनली एक्स की जगह जेड, वाई के प्लेस पे जीरो रख के डी जेड प्लस एक कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन, ठीक है। जहाँ पे साई वन क्या था याद करिए, मैं अभी जस्ट इरेज कर दिया, क्या अभी जस्ट इरेज किया था, वो लिखा था ना, देखिए साई वन जो है मेरा, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, जो मैं अभी इरेज किया उससे फिर बैक जाके आप देखिएगा, तो साई वन जो मेरा है वो क्या है, याद करिए del v by del y था, क्यों, क्योंकि यहाँ पे del u by del x था, तो C R equation u x is equal to क्या था, वी वाई, वो मैंने यूज किया था, और साई टू जो मेरा है वो क्या है, del v by del x. अभी जस्ट इरेज किया था मैंने ना, बैक जाके वीडियो को देखिएगा, तो बस हो गया। तो अगर वी भी देगा यही मेथड होगा बिल्कुल, और वी में भी बस इतना ही स्टेप करना है, ठीक है ना। वहाँ पे बस क्या करेंगे आप, ये निकालेंगे del v by del y और del v by del x. लेकिन याद रखिएगा साई टू की जगह del v by del x उल्टा है, यहाँ पे फाई वन जो है उसको मैं del u by del x लिया हूँ और फाई टू को del u by del y, लेकिन यहाँ पे उल्टा चल रहा है, साई वन को del v by del y है और यहाँ पे del v by del x psi two है। थोड़ा सा वो जो लिंक कर लीजिएगा वहाँ से आपको समझ में आ जाएगा, यही से आएगा ना, कहाँ गया ये देखिए, यही से मैं बता देता हूँ, ये था, तो देखिए ये मेरा क्या हो जाएगा सी आर इक्वेशन से del v by del y, ठीक है ना। ये देखिए ये del v by del y, तो इसी को मैंने क्या लिया है psi one, del v by del y को साई वन लिया, देखिए यहाँ पे, और साई टू मैंने क्या लिया है del v by del x, तो यहाँ पे आई के साथ जो आएगा वो del v by del x, देखिए, और फिर सेट करिएगा, अपने आप आ जाएगा। क्लियरली समझा पाया कि नहीं, प्लीज बोलिएगा, ठीक है। चलिए, तो ये भी हो गया, अगर v देगा तो इससे करेंगे। अब आप बोलेंगे कि सर एक एग्जाम्पल करवा देते तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस और बढ़ जाता। मैं बिल्कुल आपका मन की बात समझ रहा हूं फ्रेंड्स। तो चलिए यहां पे क्वेश्चन कैसे आएगा, find, find the analytic function, analytic function, function, uh, fz, this is equal to u, this plus I v x y, whose real part, whose real part, real part u, huh? This u is, u is e raised to the power minus x bracket में x square minus y square, ठीक है ना, ये cos y plus 2xy sin y, ये दिया हुआ है। चलिए ये पूरा e के पावर माइनस एक्स बिल्कुल बाहर है, e के पावर माइनस एक्स ब्रैकेट में x square minus y square cos y plus two x y sine y, ये मेरा u है पूरा, ठीक है ना। अब आता हूं सोल्यूशन पे। तो Milne-Thomson method क्या है, एक बार फिर से मैं बता रहा हूं। रियल पार्ट दिया है, बिना इमेजिनरी पार्ट निकाले डायरेक्ट एफ जेड को निकालते हैं, या इमेजिनरी पार्ट दिया हुआ है बिना रियल पार्ट निकाले मैं डायरेक्ट एफ जेड को निकालता हूं। मेथड आपके सामने है। अब देखिए मैंने न्यूमेरिकल्स में बोला था ना, del u by del x आप निकालिए, ठीक है ना, उसको हम फाइव वन एक्स वाई लिखेंगे, ठीक है। तो चलिए आ, here, here we use, we use Milne-Thomson method, Milne या मिलन थॉमसन, जो भी आप प्रोनाउंसिएशन करें, थॉमसन मेथड। सो यहां पे क्या करेंगे, phi one x y, this was del u by del x, ठीक है। चलिए एक्स के रिस्पेक्ट में इसको पार्शियल डेरिवेटिव डिफरेंशिएट करेंगे। कैसे करेंगे, थोड़ा लंबा जाने वाला है। कैसे, तो मैं इसको पतली पेन यूज कर लेता हूं। क्या होगा, ये फर्स्ट फंक्शन, ठीक है ना, सेकेंड फंक्शन ये पूरा है इसका डेरिवेटिव, तो सेकेंड फंक्शन का पार्शियल डेरिवेटिव ना एक्स के रिस्पेक्ट में, तो एक्स स्क्वायर का करेंगे तो आ जाएगा टू एक्स, ठीक है ना, और इसको करेंगे तो ये तो जीरो। प्लीज चेक करिएगा, ठीक है। तो यहां से two x into cos y, क्योंकि y as a constant treat होता है, आपको पता है ना, ठीक है ना। यहां से फिर आ, प्लस यहाँ से आता हूँ, इसको करेंगे तो y constant, y sine y constant हो जाएगा, यहाँ से टू हो जाएगा केवल, तो टू वाई साइन वाई। तो मैंने अभी क्या किया, ये फर्स्ट फंक्शन लिया था, इस पूरे को मैंने सेकेंड फंक्शन, तो फर्स्ट फंक्शन सेकेंड फंक्शन का partial derivative with respect to x plus, अब आएंगे फर्स्ट फंक्शन का पार्शियल डेरिवेटिव, तो ये माइनस हो जाता है, तो minus e to the power minus x होगा, तो इसको मैं यहीं पे करता हूँ। चलिए, तो minus e to the power minus x, और यहाँ पे ये पूरा रख दीजिए, पूरा आ जाएगा वैसे ही, x square minus y square cos y plus two x y sine y, ये पूरा हो जाएगा। प्लीज प्लीज चेक करिएगा। ये हो गया, ये मेरा फाइव वन हो गया। उसी तरीके से जरा फाइव टू निकाल लीजिए, फाइव टू एक्स वाई, ये क्या होगा, del u by del y, y के रिस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव, इसको सेम रूल लगाएंगे यहाँ पे, तो y के रिस्पेक्ट में करेंगे तो देखिए ये कांस्टेंट है, इसका कोई टेंशन ही नहीं, ये तो अंदर मतलब बाहर ही आ जाएगा, एज अ कांस्टेंट रेट होता है। अब यहाँ पे इंडिविजुअली दो दो फंक्शन का प्रोडक्ट लगेगा फ्रेंड्स, ये देखिए, ये अब अंदर आते हैं y के रिस्पेक्ट में जब करेंगे तो ये फर्स्ट फंक्शन, इसको सेकेंड फंक्शन, सिमिलरली यहाँ पे भी आप y को फर्स्ट फंक्शन और इसको सेकेंड फंक्शन लेके करेंगे ना, y के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, तो चलिए जरा करिए क्या होगा। यहाँ पे फर्स्ट फंक्शन का पहले y के रिस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव, तो minus two y cos y, please check करिएगा, ये हो जाएगा। फिर क्या करेंगे, प्लस फर्स्ट फंक्शन और सेकेंड फंक्शन का करेंगे, कॉस वाई का करेंगे तो ये होता है माइनस साइन वाई, तो यहाँ पे भी माइनस लगाना पड़ेगा आपको। सो ये हो जाएगा माइनस दिस साइन वाई। समझ में आ रहा है कि नहीं? ये तो कांस्टेंट था, बाहर हो गया y के रिस्पेक्ट में, इन दोनों को करेंगे तो इस पूरे को फर्स्ट फंक्शन, इसको सेकेंड। पहले मैंने फर्स्ट फंक्शन का डेरिवेटिव y के रिस्पेक्ट में इंटू सेकेंड फंक्शन, फिर ठीक है ना, फिर फर्स्ट फंक्शन को छोड़ दिया, सेकेंड फंक्शन का डेरिवेटिव देखिए ये। अब उसी तरीके से यहाँ पे आते हैं, प्लीज चेक करिएगा, ये चेक करना आपकी ड्यूटी है। यहाँ पे आता हूँ, y के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो टू एक्स तो कॉमन हो जाएगा। अब ध्यान दीजिए, यहीं पे मैं कर देता हूँ, y sin y को मुझे करना है ना, टू एक्स कांस्टेंट है, तो फर्स्ट फंक्शन इसको करेंगे cos y plus first function का डेरिवेटिव इंटू सेकेंड, तो मतलब y cos y plus sin y। तो अब इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो two x y cos y और उसी तरीके से plus two x sine y. मैं समझा पाया कि नहीं? इतना आया, इसमें टू एक्स को मल्टीप्लाई कर दिया, यह डेरिवेटिव था। यहां तक ठीक है, थोड़ा सा कैलकुलेशन की बात है, अदरवाइज कोई इशू नहीं है यहाँ, ठीक है। चलिए।
ये हो गया। अब मुझे क्या करना है, ध्यान दीजिएगा, Milne-Thomson method में एफ जेड मेरा ये होगा, ठीक है ना। तो यहां पे मैं आता हूं, now now phi one Z zero क्या कर रहा हूं ध्यान दीजिए, जहां जहां एक्स होगा यहां पे ये, ये इस एक्सप्रेशन में वहां पे जेड रखूंगा, जहां वाई है उसको मैं जीरो रखूंगा। बड़ा इंटरेस्टिंग केस है। तो क्या आएगा, ई के पावर माइनस जेड, जहां एक्स है वहां पे जेड, वाई के प्लेस पे जीरो। अब आता हूं मैं ब्रैकेट में जरा, ये क्या हो जाएगा, देखिए y की जगह जीरो रखेंगे, कॉस जीरो की वैल्यू वन होता है और ये टू जेड हो जाएगा। प्लीज चेक करिएगा, प्लीज चेक करिएगा। और यहां पे आते हैं, यहां पे तो यहां पे रखेंगे y के प्लेस पे जीरो, तो ये जीरो गायब हो गया, तो this minus ई के पावर माइनस जेड। अब अंदर में आता हूं, यहां से देखिए जेड स्क्वायर, ये x के प्लेस पे z और y के प्लेस पे जीरो रखेंगे तो ये जीरो, लेकिन cos zero की वैल्यू वन, तो जेड स्क्वायर आएगा। और यहाँ पे जैसे y की जगह जीरो रखे जीरो, तो इतना मेरा आया। तो अल्टीमेट जो मेरा आ रहा है यहाँ से phi one z zero this becomes, इन दोनों से e के पावर माइनस जेड कॉमन है, अंदर क्या आ रहा है इसको ध्यान दीजिएगा, अंदर जो मेरा बचेगा वो मेरा आएगा two z minus z square, two z minus z square, please check करिएगा। और similarly phi two z zero क्या होगा, फाई टू जेड जीरो यहाँ पे जहां जहां एक्स है जेड रखें, तो चलिए यहाँ हो जाएगा ई के पावर माइनस जेड और वाई के प्लेस पे जीरो रखना है, जैसे ही वाई की जगह जीरो रखेंगे ना, ये जीरो, देखिए इस वाई की वजह से जीरो, फिर यहां से साइन जीरो की वैल्यू जीरो, ये पूरा गायब हो गया, ये तो पूरा जीरो, यहां पे भी देखिए वाई जीरो, ये भी गायब, साइन, ये मतलब पूरा जीरो हो गया, तो मतलब अल्टीमेट ये मेरा जीरो आ गया। ठीक, बस अब मेरा एफ जेड क्या होगा, Milne-Thomson method से क्या था, integration phi one z zero plus, plus नहीं था माइनस था क्या, एक बार फिर से चेक करते हैं, यहाँ पे माइनस होता है, यहाँ पे प्लस होगा जब वी दिया रहेगा, minus I phi two minus होता है, तो माइनस कोई दिक्कत नहीं है, minus I phi two z zero, ये इस पूरे को मुझे डी जेड के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करना है, plus constant of integration C. तो यहां से क्या आएगा, ये तो मेरा ठीक है, e raise to the power minus z, यहाँ पे two z minus z square, ठीक है ना, और ये पोर्शन तो जीरो है तो ये पूरा आई वाला पोर्शन गायब हुआ, डी जेड प्लस सी। अब यहाँ पे बड़ा ये इंटरेस्टिंग केस आता है, ठीक है ना, ये इंटरेस्टिंग केस है। कैसे, ध्यान दीजिए, इसका डेरिवेटिव यहाँ पे प्रेजेंट है ना, जेड स्क्वायर का डेरिवेटिव प्रेजेंट है, बट माइनस साइन यहाँ पे आ जाता है और सब कुछ सेट है। तो क्या होगा, चलिए, हालाँकि इंटीग्रेट कर सकते हैं, डायरेक्ट मैं लिख सकता था, बट आपके लिए ई के पावर माइनस जेड, ठीक है ना, और यहाँ पे टू बाहर ले लीजिए, जेड डी जेड, ठीक है ना, फिर माइनस इंटीग्रेशन ई के पावर माइनस जेड और ये हो जाएगा z square d z plus constant of integration c. अब यहाँ पे देखिए आईलेट अगर लगाएँगे इंटीग्रेशन वाला फार्मूला, एक्सपोनेंशियल हमेशा सेकेंड आएगा और ना, और फर्स्ट फंक्शन जो है मेरा ये होगा, और फर्स्ट फंक्शन का डेरिवेटिव आता है, मतलब मैं इसको बाई पार्ट्स इंटीग्रेट करूँगा, इसको एज it is रहने दीजिए, ठीक है, प्लीज चेक करिएगा। तो क्या आएगा, ध्यान दीजिएगा, इसको एज it is छोड़ दीजिए, ठीक है ना, इसको एज इट इज छोड़िए और इसको मैं केवल इंटीग्रेट करूँगा, माइनस साइन बाहर रखिए, आईलेट लगाइए, आईलेट में एल्जेब्राइक ये मतलब जेड स्क्वायर फर्स्ट फंक्शन, ये सेकेंड फंक्शन। अब क्या क्या होता है, चलिए, क्या होता था फर्स्ट फंक्शन, ठीक है ना, क्या होता था इंटीग्रेशन, फर्स्ट फंक्शन, ठीक है, और सेकेंड फंक्शन का इंटीग्रेशन, तो e to the power minus z का minus e to the power minus z आएगा इंटीग्रेशन, प्लीज चेक करिएगा, ये आएगा। फिर यहाँ पे minus integration of first function का डेरिवेटिव, तो ये हो जाएगा टू जेड, और फिर सेकेंड फंक्शन का integration minus this, please check करिएगा, और यहाँ पे डी जेड प्लस सी। चलिए जरा यहाँ पे आइए, तो टू ई के power minus z into z d z, यहाँ पे माइनस देखिए, minus minus plus z square e के पावर माइनस जेड, और यहाँ पे देखिए ये माइनस माइनस प्लस, और टू बाहर ले लीजिए, इंटीग्रेशन जेड ई के power minus z d z plus c. और वही मैं बोल रहा था कैंसिल आउट होता है, यहाँ पे कैंसिल आउट हुआ क्यों नहीं, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, कुछ नहीं, साइन का फर्क है, वो बिल्कुल पकड़ में आ गया। कहाँ पे देखिए, यहाँ पे तो माइनस माइनस प्लस कर दिया, ये देखिए माइनस माइनस प्लस और ये माइनस है तो यहाँ पे माइनस आएगा। तो यहाँ से क्या हुआ, this integration is cancel out. Okay, so we got finally z square e raise to power minus z plus c. यही मेरा क्या है, वो एनालिटिक फंक्शन है, यही मेरा एनालिटिक फंक्शन है जिसका रियल पार्ट जो है ना वो आपको इस क्वेश्चन में दिया हुआ है, ठीक है। इसको आप वेरीफाई कर सकते हैं कितने आसानी से हमने किया, प्लीज चेक करिएगा, ठीक है। तो जेड स्क्वायर ई रेस के power minus z plus c, ये मेरा आंसर है, ठीक है।
सो, ये था कुछ चीज़ें जिसको हमने किया और या, मतलब Milne-Thomson method किया और यहाँ से हमने आंसर निकाला। अब मैं एक एग्जाम्पल दे देता हूं और होमवर्क। आप बोलेंगे ना कि सर एक आध एग्जाम्पल दे दीजिए होमवर्क ताकि हम ट्राई करें। एक एग्जाम्पल मैं दे देता हूं सीधे सीधे Milne-Thomson method पे। तो एग्जाम्पल क्या है, होमवर्क है, ये होमवर्क होगा, इसको आप निकालेंगे। Homework using, using Milne-Thomson method, Milne-Thomson method find the analytic function, the analytic function fz ना, fz ये whose, whose real part, whose real part u x y this is equal to y cube minus 3x square y। ये आपका होमवर्क है। इसको डायरेक्ट आप करेंगे Milne-Thomson method से, जो अभी आपको मैंने यहाँ पे बताया। ये थोड़ा सा इजी होगा। ये एग्जाम्पल इसलिए मैं दे रहा हूं कि यही एग्जाम्पल मैं लेके कभी-कभी क्या होता है कि आपको ना बोलता है कि एफ जेड एनालिटिक है, उसका रियल पार्ट ये है, इमेजिनरी पार्ट निकालो, वी निकालो। तो वी को भी हम इसी Milne-Thomson method से ही निकाल सकते हैं, तो उसका थोड़ा सा तरीका अलग होगा, उसको हम करेंगे। इसी एग्जाम्पल को लेके मैं वी भी निकालूंगा और वहां से एफ जेड भी निकालूंगा, लेकिन मैं डायरेक्ट दिया Milne-Thomson, चूंकि ये डायरेक्ट आपका सिलेबस NEP का है, डायरेक्ट आप Milne-Thomson method से इसका यहाँ से एफ जेड डायरेक्ट निकालिएगा। ये ऊपर मैंने पूरा कंस्ट्रक्शन, मतलब पूरा कंस्ट्रक्शन बताया और यहाँ से एक एग्जाम्पल के थ्रू मैंने आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश किया है। प्लीज इसको चेक करिएगा, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। Thank you, thank you so much for watching my videos friends.